इन साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर और आपसे बता दें, शिक्षक अभ्यर्थी में फिर से नया वैकेंसी को लेकर सुगबुगाहट तेज है। कई दिनों से था लेकिन आज सुबह से और ज्यादा है, क्योंकि कल जो बैठक हुआ, मीटिंग हुआ, बहुत सारे लोग पुष्टि कर रहे हैं। आ, हमको भी गुप्त सूचना से जानकारी मिला, बहुत सारे उस पर बातचीत करेंगे। इसके लिए नवीन सर मेरे साथ हैं। तो जो अभ्यर्थी शिक्षक बनना चाहते हैं या शिक्षक भर्ती में शामिल होना चाहते हैं इस बार फिर से नई वैकेंसी में, क्योंकि इसमें आप भी जानते हैं कि अभी जो भी चर्चा हो रहा है सिक्स टू एट के लिए, नाइन टेंथ के लिए और इलेवन ट्वेल्थ के लिए, तो यदि आप कहीं से चूक गए हैं तो फिर एक बार कमर कस लें और अच्छा तरीका से लग जाए। सर आपका स्वागत है Exam Tour में।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
सर आज ही बहुत सारे सारा अपडेट आया, चूंकि कल शुक्रवार था, कल ही मीटिंग था, शिक्षा विभाग और BPSC के द्वारा बैठक हुआ नया वैकेंसी को लेकर। इसमें सबसे बड़ा समस्या यह है समय कम दिया जाएगा। यदि वैकेंसी भले दस दिन लेट ही आए लेकिन समय इसलिए कम दिया जाएगा चूंकि आने वाले समय में चुनाव है और मार्च अप्रैल से आचार संहिता लागू हो जाएगा तो समस्या हो जाएगा। सर इस समय जो दिया जा रहा है, जो न्यूज आ रहा है, अभ्यर्थी को क्या आप
अभ्यर्थी को यही हम कहना चाहते हैं कि पूरी तरीके से तैयार रहना है।
जी।
ये सभी जान रहे हैं कि इलेक्शन बेस्ड वैकेंसी है और उसी के कारण इतनी जल्दी जल्दी प्रोसेस हो रही है, तो उससे कोई मतलब नहीं है। मतलब है कि आपको एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही है और इस अपॉर्चुनिटी का लाभ उठाना है।
मिल रही है।
जैसे कल ही जो मीटिंग हुआ है, आप देख रहे होंगे कि अलग अलग चैनल पर भी हर जगह लोग कम्युनिटी में लगा रहे हैं कि उन्नीस अक्टूबर को नोटिफिकेशन आ सकता है, नवंबर फर्स्ट वीक तक एग्जाम फॉर्म भरने का डेट मिल सकता है और दिसंबर फर्स्ट वीक में एग्जाम ले सकता है। ये सारा डेट जो क्लियर है, तो एक तरीके से मान करके चलिए कि कोई भी बातें जब होती है तो उससे पहले इस तरह की अगर बातें चर्चा में है तो निसंदेह कुछ दिनों के बाद ये इम्प्लीमेंटेशन होना है, कहीं ना कहीं सच्चाई इसमें जरूर है। तो स्टूडेंट को अब बिल्कुल भी डिले नहीं करना है। हालांकि देखा जाए तो पिछला पहले का पूरा प्रोसेस अभी कंटिन्यू ही है और उसका पूरा अभी कंटिन्यू पूरा हुआ नहीं है, लेकिन उम्मीद है कि इस नोटिफिकेशन से पहले पिछली बार का सारा result क्लियर कर दिया जाएगा। और जहां तक स्टेट का भी एक मामला है जो कि अगले नोटिफिकेशन से जुड़ा हुआ एक तरीके से है कि स्टेट पास करेंगे छात्र तो वो अगले नोटिफिकेशन में भागीदार हो पाएंगे। तो स्टेट में भी आप देखें देखे होंगे कि ये जो आंसर की अपडेट किया है तो लगभग सारे सब्जेक्ट में एरर कमोबेश था और किसी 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 पेपर में तो साइंस वगैरह में तो बहुत ज्यादा एरर था, उसका आप वीडियो भी बनाए थे। तो बाद में बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के द्वारा ये एक्सेप्ट भी किया गया कि हम संबंधित जो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल पर्सन है, जो इस तरह के गलत आंसर के लिए, उसको हम दंडित भी करेंगे वो अपने हिसाब से, और उसको फिर वापस ले लिया गया है। और उम्मीद है कि दो से तीन दिन में फिर सारा सही सुधार करके अपडेट भी दे दिया जाएगा। और ज्यादा उम्मीद है कि स्टेट का इस महीने के लास्ट तक में result भी जारी कर दिया जाएगा और दस अक्टूबर तक संभवतः ये जो result लंबित है फाइनली ये भी आपका जारी कर दिया जाएगा। तो कमोबेश यही मामला है। लेकिन हमारा ये कहना था कि सरकार से एक और गुजारिश था कि जैसे अभी जो वैकेंसी की घोषणा की गई है सब्जेक्ट वार, तो उसमें कुछ कुछ ऐसे पेपर हैं जिसका स्टेट लिया गया है, उसके उसमें वैकेंसी क्रिएट नहीं किया गया है, जैसे एग्रीकल्चर एजी वगैरह हुआ, तो कहीं ना कहीं इन सब्जेक्ट का भी उसमें आना चाहिए था। और स्टेट में जिन छात्रों का कॉम्बिनेशन में गलतियां हुई है, बहुत सारे साइंस का ऐसे छात्र हैं, सॉरी मैथ के खास करके, चूंकि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ जिनका कॉम्बिनेशन था वो साइंस में भरे हैं, हजारों ऐसे छात्र हैं, तो उन छात्रों के साथ उचित न्याय होना चाहिए, एक बार उनको मौका जरूर मिलना चाहिए था। लेकिन फिर भी हम कहना चाहते हैं तमाम छात्रों से पूरी तरीके से आप कमर कस लें और सारे प्रश्न पत्र अभी उपलब्ध है, उस हिसाब से अपना तैयारी को एक नया धार आप देने का प्रयास करें। लेकिन एक चीज हम नाइन टेंथ वाले स्टूडेंट को खास करके कहना चाहेंगे कि जिस तरीके से मैथ का क्वेश्चन कमोबेश नॉर्मल रहा, एसएसटी का भी नॉर्मल रहा और पेपर का नॉर्मल रहा नाइन टेंथ में, लेकिन साइंस का जिस तरीके से क्वेश्चन का लेवल बहुत ही ज्यादा टाइट कर दिया गया, जो छात्र मैथ वाले होंगे साइंस के क्वेश्चन को आप जरूर बाहर निकाल करके आप देखने का प्रयास कीजिएगा, इकतालीस नंबर से लेकर के ऊपर तक का आप देखेंगे कि साइंस कंप्लीट नाइन टेंथ का किसी भी मोड में साइंस का क्वेश्चन नहीं था, बल्कि अलेवन ट्वेल्थ ग्रेजुएशन लेवल का एनसीईआरटी पैटर्न का क्वेश्चन था। तो अगर आज साइंस के साथ हुआ है तो कल मैथ के साथ भी ऐसा हो सकता है, दूसरे पेपर में भी ऐसा हो सकता है। तो ये खुशफहमी में ना रहें कि मैथ का क्वेश्चन ऐसा पूछा है तो आगे भी ऐसा ही पूछेगा। तो अपने लेवल को आप प्लस टू और ग्रेजुएशन लेवल तक मेंटेन करके चलेंगे तभी हंड्रेड परसेंट आश्वस्त हो पाएंगे कि हमारा परफॉर्मेंस बेहतर रह पाएगा। क्योंकि आप देख रहे हैं कि जहां एक लाख प्लस वैकेंसी देने की बातें थी वहां सत्तर हजार पर लाकर अटका दिया गया, और नाइन टेंथ अलेवन ट्वेल्थ में भी अठारह हजार समथिंग वैकेंसी दोनों मोड में है, और कई सारे पेपर में तो वैकेंसी एकदम कम है। तो उस परिस्थिति में कंपटीशन लेवल बहुत ही ज्यादा टाइट रह सकता है। तो इन बातों को निश्चित रूप से छात्रों को ध्यान रखना ही होगा।
सर, लगातार एक अभ्यर्थी का डिमांड चल रहा है कि ये पेयरिंग इस बार शामिल किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा, बीटेट थोड़ा सा हो जाता क्योंकि फिर कब मौका मिलेगा कब नहीं मिलेगा इसका कोई अभी समय नहीं है, तो अभ्यर्थी का सर ये डिमांड बढ़ रहा है, तो सरकार से और आयोग से आप क्या गुजारिश?
एक्चुअली मैं इसमें छात्र दो तरीके से सोचते हैं।
जी।
जिन छात्रों का सीटेट ऑलरेडी निकला हुआ है पेपर टू, तो उनको लगता है कि ये पर्याप्त है, अब इसमें कहीं हाँ तो निश्चित रूप से।
जितना कम रहेगा मेरा नोट।
लेकिन जिन छात्रों का सीटेट पेपर टू नहीं निकला है, नॉर्म तो ये होना चाहिए कि जिस तरीके से अभी उड़ीसा गवर्नमेंट को देखें, हिमाचल प्रदेश स्टेट हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट को देखें, आपका राजस्थान में रीट लिया जाता है, इसी तरीके से अन्य स्टेट में भी अपने स्टेट लेवल का टेट लिया जाता है।
जी।
तो रूल तो यही है कि कोई भी बड़ी वैकेंसी इस तरह का टीचर की आती है तो उस स्टेट का स्पेशल टेट जैसे बिहार का बी टेट होना चाहिए। 2017 के बाद कोई बी टेट की वैकेंसी आई नहीं है। प्रॉपर वे में तो यही होना चाहिए। और मे भी कुछ छात्रों को इसमें आपत्ति होती है जो पास हैं, लेकिन उन छात्रों के बारे में भी सोचना चाहिए कि इतने मेहनत से उन्होंने बीएड किया है, डीएलएड किया है, और अगर इस कारण से वो अगर वंचित रह जा रहे हैं, एक अपॉर्चुनिटी निश्चित रूप से उन छात्रों को भी मिलनी चाहिए। इसलिए सरकार से मेरी गुजारिश पर्सनली होगी कि अगर संभव है तो इतनी बड़ी वैकेंसी आप देने जा रहे हैं और अगली वैकेंसी का गारंटी नहीं है कि फिर अगले इलेक्शन के टाइम में ही आएगा संभावित, तो एक बार मौका मिलना चाहिए। और दूसरा, उन छात्रों के लिए भी कि जो अपेयरिंग छात्र हैं, मेरे ख्याल से तो कॉम्बिनेशन ही वैसा नहीं बन पा रहा है। मौका तो निश्चित रूप से उनको मिलना चाहिए, लेकिन जिस हिसाब से दिया जा रहा है कि आपका 18 अक्टूबर को नोटिफिकेशन दे दिया जाएगा, नवंबर फर्स्ट वीक में नोटिफिकेशन समाप्त हो जाएगा डेट, दिसंबर फर्स्ट वीक में आपका एग्जाम ले लिया जाएगा, तो अपेयरिंग वाले मामला एडजस्ट नहीं हमको कहीं होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि दिसंबर में अपेयरिंग का जो कैंडिडेट नेक्स्ट बार एग्जाम देंगे जनरली उसका एग्जाम ही होना संभावित होगा या जनवरी में, तो ये एडजस्टमेंट में थोड़ा सा प्रॉब्लम है, लेकिन वाजिब में तो मौका मिलना ही चाहिए अपेयरिंग वालों को।
सर, जो अभ्यर्थी इस बार दिए हैं एग्जाम या किसी कारण से वो अंक का कमी हो या कोई अन्य कागजात का समस्या हो या जो समस्या हो जिसके कारण उनको लग रहा है कि मेरा इसमें नहीं हो पाएगा, या बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो सिक्स टू एट का वैकेंसी नहीं था लेकिन वो अर्हताएं रखते थे और वन टू फाइव में भरे, तो उनको क्या अभी से लग जाना चाहिए अपने आगे या नाइन टेंथ के लिए या सिक्स टू एट के लिए या इलेवन ट्वेल्थ के लिए? यदि आपके पास योग्यता है तो अभी से दो माह समय है, दो माह कमर कस लेते हैं तो एक बहुत अच्छा पद मिल जाएगा।
एक बात और हम कहना चाहते हैं इस बात से पहले कि जैसे सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन वाली बातें होती है, तो पहले तो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन एक तरीके से समाप्त कर देना चाहिए। समाप्त इसलिए हाँ, बहुत जगह समाप्त कर ही दिया गया है सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन।
बहुत जगह समाप्त है सर।
अभी आप देखिए कि जो स्टूडेंट इतने इतने पैसे खर्च करके बीएड करते हैं, इतने इतनी लंबी पढ़ाई करने के बाद टेट पास करते हैं, सी टेट हो या एस टेट हो, पास करते हैं। अब उन छात्रों का अगर कम ग्रेजुएशन करते हैं, इतने लंबे अंतराल में ग्रेजुएशन होता है, तो अगर उन छात्रों का अगर कॉम्बिनेशन के कारण अगर वो छात्र बाहर होते हैं तो कितना ज्यादा अफसोस उन छात्रों को होता होगा, क्योंकि कोई भी छात्र ग्रेजुएशन करेंगे तो ग्रेजुएशन में उनको पता नहीं होता है आगे के फ्यूचर के कैरियर के बारे में, पहली बात। और दूसरा क्या कि अगर बाद में हम कैरियर या पहले भी चूज करना चाहते हैं तो उतना नॉलेज नहीं होता है कि भविष्य में हमको बीएड करना है, फलना करना है, चलना करना है, उसके लिए ये कॉम्बिनेशन जरूरी है, तो बाद में चल करके उनको अफसोस करने के सिवा कोई ऑप्शन बच नहीं जाता है। तो यहाँ गवर्नमेंट को ये सोचना ही, वो हमारा ही निकाय है, हम ही ग्रेजुएशन करवाते हैं, हम ही टेट करवाते हैं, तो कॉम्बिनेशन का लोचा निश्चित रूप से यहाँ पर नहीं होना चाहिए। जो हजारों छात्र इसके कारण से वंचित अभी नाइन टेंथ में भी रह जा रहे हैं, सिक्स टू एट में वंचित रहने की संभावनाएं रहती है, तो उन छात्रों को जरूर राहत हो पाएगी।
सर, उन सभी अभ्यर्थी के जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं भविष्य में बनेंगे या इस बार फिर अप्लाई करेंगे, उनके लिए आपका क्या संदेश?
मेरा स्पेशल संदेश यही होगा कि एक डॉक्यूमेंटेशन एक जटिल प्रोसेस है और अभी आप देख रहे हैं कि तमाम छात्र लगातार परेशान रहे हैं। तो चूंकि आपको भी आभास है कि जो पिछली बार भरे हैं वो तो अपना डॉक्यूमेंट्स क्लियर कर लिए होंगे, लेकिन जिनको इस बार मौका मिलना है, बहुत ऐसे छात्र होंगे कि डॉक्यूमेंट संबंधी अभी भी कम कंफ्यूजन होगा या अभी भी डॉक्यूमेंट्स उनका पूरा नहीं होगा। तो अभी हर जगह क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगना है ये हर जगह उपलब्ध है, तो वो संबंधित डॉक्यूमेंट्स के बारे में पूरी जानकारी ले करके इस बीच में अपना डॉक्यूमेंटेशन प्रक्रिया पूरा कर लें, चाहे वो एनसीएल से रिलेटेड हो, मूल दस्तावेज या मूल प्रमाण पत्र से रिलेटेड हो, या कहीं पर आपका सर्टिफिकेट में एरर है, इस तरह के कुछ भी प्रॉब्लम है तो इस बीच आप दूर करने का प्रयास करें, तब जाकर वह टेंशन फ्री होकर के उतने कम समय में बेहतर पढ़ाई कर पाएंगे। नहीं तो आप अपना तैयारी स्टार्ट कर देंगे, पता चलेगा तनाव रहेगा कि ये डॉक्यूमेंट्स मेरा पूरा नहीं हो पाया, फॉर्म भर दिए, यहां पर हमारा एरर हो गया। दूसरा एक बात और हम कहना चाहेंगे कि फॉर्म जब भरने का आपको मौका मिलेगा तो अभी से माइंड मेकअप कर लीजिए, साइबर कैफे या जहां से भी आप फॉर्म भरवाइएगा तो छोटी-छोटी गलतियों के का हमेशा संभावना बना हुआ रहता है। तो फाइनल आप ऑनलाइन सबमिट करने से पहले एक-एक चीज, एक-एक चीज, एक-एक चीज अपने स्तर से जरूर आप उसको देख लेंगे। नहीं होगा तो फाइनल सबमिट करने से पहले एक प्रिंट आउट निकाल करके ऑफलाइन मोड में उसको एक-एक जांच कर लेंगे, तब जाके फाइनल सबमिट करेंगे। क्योंकि आपको साइबर कैफे वाला दोगुना पैसा अगर लेना चाहे या आप देने की संभावना बने तो भी दीजिए, लेकिन यहीं पर अगर आपका एरर हो जाता है तो आगे का भविष्य आपका चौपट हो जाएगा। निश्चित रूप से यकीन मानिए, ऐसा गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपको नहीं मिलना है। इसलिए एक छोटी गलती का खामियाजा आगे चल के भुगतना पड़े उससे पहले आपको अलर्ट मोड में रहना चाहिए।
सर, समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, बहुत बहुत आभार।
यदि।